आपको शुरुवात में एक चीज ध्यान से नोट करनी है और याद करनी है क्या चीज जो बच्चों Convex Lens होता है Convex Lens Convex Lens सब कर चानते हैं ये वाला Lens ये बच्चों दो तरहे की इमेज बना सकता है एक तो Inverted Image Inverted Image मतलब उल्डी इमेज जैसे Object ऐसे रखा है तो Image ऐसे बनेगी ये Object ये Image उल्डा हो गई और दूसरी ये बच्चों Image बना सकता है Erect Image Erect Image Erect मतलब सीधी जिसको हम Upright भी बोलते हैं Upright Image मतलब Object ऐसा तो Image भी ऐसे ही सीधी ये दोनों तरहे की Image बना सकता है Inverted भी और Upright भी Important ये बात याद रखना है बहुत अच्छे से कि Inverted Image में ये Size को Enlarge कर सकता है ये Size को Diminish भी कर सकता है और ये Size को Same भी रख सकता है मतलब Object जितना बड़ा लोगे Image पहली बात तो उल्टी बनेगी हो सकता हो Image Object से बड़ी हो जैसे ये Object है हो सकता हो Image ऐसी हो Object से बड़ी हो सकता हो Image Diminish मतलब छोटी हो जाए पुल्टी तो रहेगी ऐसी और हो सकता हो Image का Size Object के Same हो जाए बड़ावर ये भी पॉस्पिल तो जब Convex Lens Inverted Image बनाता है तो वो Image को Enlarge भी कर सकता है बड़ा छोटा भी कर सकता है और बराबर भी रख सकता है सीधी Image बनाएगा तब सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ Enlarged Image बनाएगा सिर्फ और सिर्फ Enlarged यानि Object ऐसा तो Image सीधी बनेगी और बड़ी Enlarged तो ये Point आपको याद रखना पड़ेगा ये Convex Inverted भी बना रहा है Upright भी Upright में सिर्फ और सिर्फ Enlarged और Inverted में हर तरह की Image अब बात करें Concave Lens की इस तरह का होता है Concave Lens सिर्फ एक ही Image बनाता है Erick Inverted नहीं बनाता Concave Inverted नहीं बनाता सिर्फ Upright Image और कैसी Diminished सीधी Image और Diminished जैसे ये Object है तो Image उससे छोटी उससे छोटी और सीधी तो आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं कि Concave Lens Forms only Upright and Diminished Image सीधी और छोटी अब इसके सिवा कोई भी Case देगा तो वो कौन है Convex Lens Convex Lens Inverted में बड़ी भी बराबर भी और छोटी भी Convex Lens Erect में Enlarged बड़ी और Concave जब Erect बनाता है Erect ही बनाता है सिर्फ तो कैसी इतनी बातें अच्छे से Note कर लिजे फिर मैं आगे बढ़ो Note कर लिजे इसको फिर मैं आगे बढ़ो अब तक आपने Note कर लिया होगा अब हम आगे बढ़ते हैं अब बात करते हैं बच्चों Sign Convention की दो बातें याद रखिएगा पहली